Hello everyone, welcome again in learn with dhritiman. बच्चों आज हम स्टार्ट कर रहे हैं Class-8 चैप्टर नंबर 1 और हमेशा की तरह बिना वक्त गंवाए चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1। खबैर और बोलन क्या हैं? खबैर और बोलन क्या हैं? खबैर और बोलन क्या हैं? दर्रे हैं। और ये कैसे दर्रे हैं? ये खबैर और बोलन वो प्रमुख दर्रे हैं जो प्राचीन समय में विदेशियों का भारत भूमि में आगमन का मार्ग था। खबैर और बोलन हिमालय क्षेत्र के वो प्राचीन दर्रे हैं जो विदेशियों का भारत भूमि में आगमन का मार्ग बना, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। संपूर्ण भारत को मुख्यतः कितने भौगोलिक भागों में विभक्त किया गया है? संपूर्ण भारत को मुख्यतः कितने भौगोलिक भागों में विभक्त किया गया है? तो देखिए उत्तर व उत्तर पूर्वी पर्वतीय प्रदेश, जिसको जो हमारे मुख्यतः हिमा-, हिमालय पर्वत श्रृंखलाएं हैं, है ना। गंगा का मैदान, गंगा यमुना जो नदियों का मैदान बना हुआ है वो क्या है? गंगा का मैदान कहा गया है। तटीय मैदान जो समुद्र तटीय क्षेत्र है मुख्यतः वो तटीय मैदान क्षेत्र है, है ना। और दक्षिण का जो प्रायद्वीपीय पठार है वो क्या है? वो हमारा चौथा मुख्य भौगोलिक भाग है। थार का मरुस्थल राजस्थान, पंजाब और, अ, गुजरात के क्षेत्र तक फैला जो हुआ है वो थार का मरुस्थल है ना। और अंतिम द्वीप समूह जैसे अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप समूह जो है भारत के ये मुख्य भौगोलिक आधार पर वर्गीकृत भाग हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। भारत के उत्तर पश्चिम में कौन सी पर्वत श्रृंखलाएं स्थित हैं? भारत के उत्तर पश्चिम में कौन सी पर्वत श्रृंखलाएं स्थित हैं? तो कौन सी पर्वत श्रृंखलाएं स्थित हैं? किरथर, सुलेमान और हिंदूकुश पर्वत श्रृंखलाएं जो हैं भारत के उत्तर पश्चिम में स्थित हैं। भारत के उत्तर पश्चिम में किरथर, सुलेमान और हिंदूकुश पर्वत श्रृंखलाएं स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। विश्व की सबसे ऊंची व नवीनतम पर्वत श्रृंखला कौन सी है? विश्व की सबसे ऊंची व नवीनतम पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो हम सभी जानते हैं हिमालय पर्वत श्रृंखला है वो वलय से उत्पन्न पर्वत श्रृंखला जो नवीनतम पर्वत श्रृंखला भी है। विश्व की सबसे नवीनतम पर्वत श्रृंखला कौन सी है? हिमालय पर्वत श्रृंखला। और हिमालय जो पर्वत श्रृंखला है, हिमालय और हिंदूकुश पर्वत श्रृंखलाएं भारत में वर्षा करने में सहायक हैं और साइबेरिया से आने वाली ठंडी हवाओं से ये हमारी रक्षा करती हैं।
देखिए, हिमालय जो है, हिमालय की वजह से जो मानसूनी वर्षाएँ जो होती हैं वो हिमालय की वजह से होती हैं। अगर हिमालय ना होता तो साइबेरिया से जो ठंडी हवाएँ आती हैं वो इस क्षेत्र को शीत मरुस्थल में तब्दील कर देती, तो यहाँ किसी देश के पनपने जैसी स्थितियाँ नहीं होती। तो हिमालय पर्वत श्रृंखला हमें इतना, जो हमारा देश विकसित हो रहा है उसका एक बहुत बड़ा कारण भी क्या है, हिमालय पर्वत श्रृंखलाएं हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। एक बात और, उत्तर पूर्व तक जो हिमालय पर्वत श्रृंखला है ये फैला हुआ है, ये आपको अच्छे से पता है। उत्तर पूर्व में जो अराकान दोमा की पहाड़ियां हैं, कौन सी? उत्तर पूर्व में जो अराकान दोमा की पहाड़ियां जो हैं, जो पश्चिम म्यांमार में बंगाल खाड़ी के तट के साथ हैं, वो क्या है? वो हिमालय से मिल जाती हैं। अराकान योमा की जो पहाड़ियां हैं जो पश्चिम म्यांमार में बंगाल की खाड़ी के तट के साथ स्थित हैं, वो हिमालय से मिल जाती हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। उपमहाद्वीप किसे कहा जाता है? उपमहाद्वीप किसे कहा जाता है, यानी सब कंटिनेंट किसे कहते हैं? किसे कहते हैं? वह प्रदेश जो महाद्वीप में ही स्थित हो और भौगोलिक, सांस्कृतिक या पर्यावरणीय दृष्टि से स्वतः पूर्ण हो। वह प्रदेश जो महाद्वीप में ही स्थित हो और भौगोलिक, सांस्कृतिक या पर्यावरणीय दृष्टि से स्वतः पूर्ण हो, जैसे कि हमारा भारत देश जो सब कंटिनेंट यानी जो उपमहाद्वीप कहा जाता है। उपमहाद्वीप क्यों कहा जाता है? यह हर दिशा में अभेद और दुर्गम हो गया है, है ना। और ये पूरे महाद्वीप से एक प्रकार से कटा हुआ है हिमालय क्षेत्र की वजह से, कभी समुद्र से घिरा हुआ है। और दूसरा इसका जो दक्षिण हिस्सा है, प्रायद्वीपीय जो पठार है वो कैसा है? वो प्रायद्वीपीय स्थिति बनाता है, यानी तीन प्रकार से जल से घिरा हुआ है, तो उसको क्या कहेंगे? प्रायद्वीपीय विस्तार है। दक्षिण भारत जो है वो वास्तविकता में एक पेनिनसुलर एक्सटेंशन है, प्रायद्वीपीय विस्तार है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। भारत क्षेत्रफल की दृष्टि से, भारत क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का कौन सा देश है? भारत क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का कौन सा देश है? तो देखिए भारत जो है क्षेत्रफल की दृष्टि से सातवां देश है और जनसंख्या की दृष्टि से हम सभी जानते हैं ये दूसरे सबसे बड़ा देश है। यहाँ पर विश्व की 17.5% लगभग जनसंख्या रहती है। कितना? विश्व की लगभग 17.5% जनसंख्या यहाँ पर निवास करती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। भारत की मुख्य भूमि का अक्षांशीय विस्तार कितना है? भारत की मुख्य भूमि का अक्षांशीय विस्तार कितना है? तो कितना है? यह आपका है आठ डिग्री चार मिनट उत्तर से सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तर तक। कहाँ से? आठ डिग्री चार मिनट उत्तर से सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तर तक भारत देश का अक्षांशीय विस्तार है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। भारत की मुख्य भूमि का देशांतरीय विस्तार कितना है?
भारत की मुख्य भूमि का देशांतरीय विस्तार कितना है? तो हमारे भारत देश की जो देशांतरीय भूमि का विस्तार है वो अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्व से सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्व तक है। कितना है? अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्व से सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्व तक। ऐसी स्थिति में क्या होगा? आपको पता है देशांतरीय जो विस्तार है उसके आधार पर हमारे यहाँ पर समय निर्धारण किया जाता है और आपको दिखाई दे रहा है कि लगभग उनतीस डिग्री का डिफरेंस हमारे इन देशांतरीय विस्तार में है, जिसकी वजह से दो घंटे का अंतर यहाँ पर हो जाता है। समय का दो घंटे का अंतराल आपके जो पूर्वी और पश्चिमी भारत हैं उनके बीच में पाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। भारत का क्षेत्रफल कितना है? भारत का जो क्षेत्रफल है वो कितना है? तो भारत का जो क्षेत्रफल है वो 32.9 लाख वर्ग किलोमीटर है। भारत का क्षेत्रफल 32.9 लाख वर्ग किलोमीटर में भारत देश फैला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। भारत का उत्तर से दक्षिण तक कितने किलोमीटर तक विस्तार है? भारत का उत्तर से दक्षिण तक कितने किलोमीटर तक विस्तार है? तो देखिए 3214 किलोमीटर 3214 किलोमीटर विस्तार है भारत का। 3214 किलोमीटर विस्तार है कहाँ से कहाँ तक? जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी तक। ये जो मुख्य भारत की मुख्य भूमि है उसके विस्तार की बात यहाँ पर की जा रही है। तो वो कहाँ से है? जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी। कन्याकुमारी कहाँ है? तमिलनाडु स्टेट में। तो जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी तक कितनी लंबाई में भारत फैला हुआ है? 3214 किलोमीटर लंबा है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का पूर्व से पश्चिम तक कितने किलोमीटर तक विस्तार है? भारत का पूर्व से पश्चिम तक कितने किलोमीटर तक विस्तार है? तो वो है 2933 किलोमीटर तक। 2933 किलोमीटर तक कहाँ से? अरुणाचल प्रदेश से गुजरात क्षेत्र तक ये फैला हुआ है। 2933 किलोमीटर पूर्व से पश्चिम तक हमारा देश फैला हुआ है अरुणाचल प्रदेश से गुजरात तक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का सबसे बड़ा व सबसे छोटा राज्य कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा व सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो हम सभी जानते हैं भारत का सबसे बड़ा राज्य राजस्थान है, है ना। और भारत का सबसे छोटा जो राज्य है वो कौन है? गोवा है। भारत का सबसे बड़ा राज्य राजस्थान व भारत का सबसे छोटा राज्य गोवा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में कितने राज्य व केंद्र प्रशासित प्रदेश हैं? भारत में कितने राज्य व केंद्र प्रशासित प्रदेश हैं? तो भारत में 28 राज्य व 8 केंद्र प्रशासित प्रदेश वर्तमान में हैं। भारत में वर्तमान में 28 राज्य व 8 केंद्र प्रशासित प्रदेश हैं। और भारत की राजधानी हम सभी जानते हैं दिल्ली है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, हिमालय पर्वत श्रृंखला को कितने भागों में मुख्यतः वर्गीकृत किया गया है? हिमालय पर्वत श्रृंखला को कितने भागों में मुख्यतः वर्गीकृत किया गया है? तो देखिए, हिमालय जो पर्वत श्रृंखला है उसको मुख्यतः तीन भागों में वर्गीकृत किया गया है। जो भारत की ओर जो क्षेत्र है वहां पर शिवालिक पर्वत श्रृंखलाएं मानी जाती हैं और उसके बाद मध्य हिमालय आ जाता है जिसको हिमाचल भी कहते हैं, और फिर बृहत हिमालय आता है जिसको हिमाद्री भी कहा जाता है। क्या सबसे पहले शिवालिक की पहाड़ियां या शिवालिक पर्वत श्रृंखलाएं हैं, फिर मध्य हिमालय पर्वत श्रृंखलाएं हैं जिसको हिमा हिमाचल पर्वत श्रृंखलाएं भी कहा जाता है, और उसके बाद बृहत हिमालय अथवा हिमाद्री क्षेत्र आता है। ठीक है, अब जब हम हिमालय पर्वत श्रृंखला की बात करते हैं तो आपको पता होना चाहिए भारत के उत्तर और उत्तर पूर्वी में आपको पता है हिमालय पर्वत श्रृंखलाएं फैली हुई हैं, वो लगभग 2500 किलोमीटर लंबी स्थित हैं। कितना? लगभग 2500 किलोमीटर लंबी स्थित हैं। हिमालय पर्वत श्रेणी जो है आंध्र प्रदेश तथा दक्षिण दिशा में मुड़कर पूर्वोत्तर की जो असम म्यांमार पर्वत श्रेणियां हैं पटकोई और नागा पहाड़ियों से मिल जाती हैं। हिमाचल हिंद महासागर से आने वाली आर्द्र हवाओं से हमारी वर्षा कराने में सहायक होता है। यह उत्तर भारत की सदा नीरा जो नदियों का उद्गम स्थल है, सदा नीरा मतलब जो सदा बहती है, जैसे गंगा यमुना जो है, उनका उद्गम स्थल भी हिमाचल हिमालय पर्वत श्रृंखलाएं हैं, है ना। और हमने क्लास सेवन्थ में भी पढ़ा था, यहाँ पर ऐसे क्षेत्रों में कौन से फसलें होती हैं जो ढलान क्षेत्र हैं, कम ढलान वाले क्षेत्र हैं, वहाँ पे चाय व फलों के बागान होते हैं और घाटियों में सब्जी और फूल उगाए जाते हैं। इन क्षेत्रों में औषधियाँ भी बहुत मात्रा में अवेलेबल होती हैं, उपलब्ध होती हैं। तो इन इस अवेलेबिलिटी की वजह से औषधियों की बहुत ज़्यादा मात्रा उत्पन्न होती है, विश्व में इसकी बहुत मांग होती है। और यहाँ पर आजीविका का साधन क्या है? जल और वन संपदाएं हैं। वन संपदाएं में औषधियाँ भी आती हैं, है ना। तो जल और वन संपदाएं यहाँ पर मुख्य निर्भरता है आजीविका का। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। भारत के किस क्षेत्र को भारत का अन्न भंडार कहा जाता है? भारत के किस क्षेत्र को भारत का अन्न भंडार कहा जाता है? तो किसको कहा जाएगा? गंगा के मैदानी भाग को कहा जाएगा। क्यों कहा जाएगा? क्योंकि आपको पता है यही भारत का सबसे उपजाऊ क्षेत्र है, इसलिए यहाँ पर सर्वाधिक कृषि भी होती है और यही कारण है कि यहाँ सर्वाधिक जनघनत्व भी है, यानी सर्वाधिक जो जनसंख्या वाला जो क्षेत्र है वो भी गंगा यमुना के जो मैदानी भाग है वो ही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। भारत के गंगा यमुना के मैदानी भाग को किन भागों में विभक्त किया गया है? भारत के गंगा यमुना के मैदानी भागों को किन भागों में विभक्त किया गया है? तो देखिए हमने क्लास सेवन्थ में पढ़ा था कि इनको चार भागों में विभक्त किया गया है, बांगर, खादर, तराई और भाबर।
बांगर, खादर, तराई और भाबर। बांगर क्या है? बांगर पुरानी जलोढ़ मिट्टी से जो निर्मित ऊंचे क्षेत्र है, जो नदियां बहती आई तो उन्होंने अपनी जो मिट्टी जो लेके आती है उससे एक मैदान बना दिया और वो ऊंचा क्षेत्र बन चुका है। वहां अब नई, वहां पर पानी अब नहीं जाता है, तो वहां पुरानी जलोढ़ मिट्टी है। पानी के द्वारा जो पुराने समय में जो जलोढ़ मिट्टी लाई गई थी वो है, तो वो उपजाऊ तो है। तो ऐसी स्थिति में उसको क्या कहा जाएगा? वो बांगर क्षेत्र है। वो कैसा है? मैदान का बांगर क्षेत्र है। और जहाँ नई जलोढ़ मिट्टियां आती हैं, जैसे कि जहाँ बाढ़ क्षेत्र है, तो वहां पर क्या है, पानी बार बार नई मिट्टी लेकर आता है, तो उस क्षेत्र को क्या कहा जाता है? उसको खादर क्षेत्र कहा जाता है, उसको खादर क्षेत्र कहा जाता है। और ऐसे क्षेत्र जहाँ दलदली मैदान पनप जाते हैं, जहाँ पर दलदल पनप जाते हैं, दलदली मैदान होते हैं, उनको क्या कहा, क्या कहा जाता है? तराई प्रदेश कहा जाता है। और भाबर क्या है? भाबर जो हिमालय के, आपको पता है हिमालय से ही ये मैदान निर्मित हो रहे हैं, है ना, भारत के अंदर। तो हिमालय का जो निचला हिस्सा है, निचला जो जमीन है, मैदानी क्षेत्र है हिमालय के जस्ट नीचे की तरफ, वो क्या है? कंकर पत्थर बहुत ज्यादा है उसमें। तो ऐसी ऐसी जमीन को क्या कहा जाता है? भाबर क्षेत्र या भाबर मैदानी भाग कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में खनिज संपदा का भंडार किस क्षेत्र को कहा जाता है? भारत में खनिज संपदा का भंडार किस क्षेत्र को कहा जाता है? तो हम सभी जानते हैं प्रायद्वीपीय पठार क्षेत्र जो है उसको, इसमें बहुत मात्रा में खनिज संपदाएं पाई जाती हैं। प्रायद्वीपीय पठार क्षेत्र जो भारत का है उसमें बहुत ज्यादा खनिज संपदा पाई जाती है, इसलिए इसको खनिज संपदा का भंडार भी कहा जाता है। मैदान के जो दक्षिण में त्रिभुजाकार रूप है ये प्रायद्वीपीय पठार है ना, और दक्षिण का पठार जो स्थित है जिसे भारत का प्रायद्वीपीय पठार भी कहते हैं ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सह्याद्री क्या है? सह्याद्री क्या है? सह्याद्री देखिए प्रायद्वीपीय पठार क्षेत्र में स्थित है। सह्याद्री कहाँ स्थित है? प्रायद्वीपीय पठार क्षेत्र में स्थित है। प्रायद्वीप के जो पश्चिमी भाग है वहां पे पश्चिमी घाट की पहाड़ियां हैं। कहाँ पे? प्रायद्वीपीय पठार के पश्चिम में पश्चिमी घाट की पहाड़ियां हैं। और जो पश्चिमी घाट की जो पहाड़ियां हैं इन्हीं को क्या कहते हैं? सह्याद्री कहा जाता है। पश्चिमी घाट की जो पहाड़ियां हैं उनको क्या कहा जाता है? सह्याद्री कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रायद्वीपीय पठार क्षेत्र के किस दिशा में विंध्याचल पर्वत श्रृंखला स्थित है? प्रायद्वीपीय पठार क्षेत्र के किस दिशा में विंध्याचल पर्वत श्रृंखला स्थित है? किस क्षेत्र में स्थित है? उत्तर दिशा में। उत्तर दिशा में विंध्याचल पर्वत श्रृंखला स्थित है प्रायद्वीपीय पठार के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
नीलगिरी और अन्नामलाई पर्वत भारत के किस भाग में स्थित हैं? नीलगिरी और अन्नामलाई पर्वत भारत के किस भाग में स्थित हैं? तो देखिए, भारत के दक्षिण हिस्सों में स्थित है और प्रायद्वीपीय पठार के भी दक्षिण भाग में ये स्थित है। नीलगिरी और अन्नामलाई कहाँ स्थित हैं? प्रायद्वीपीय पठार के दक्षिण भाग में ये स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विश्व की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? विश्व की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो कौन सी है? अरावली पर्वत श्रृंखला जो है विश्व की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दक्कन का पठार व छोटा नागपुर का पठार किस क्षेत्र में स्थित है? दक्कन का पठार व छोटे नागपुर का जो पठार है वो किस क्षेत्र में स्थित है? तो किस क्षेत्र में स्थित है वो? प्रायद्वीपीय पठार क्षेत्र में स्थित है। प्रायद्वीपीय पठार क्षेत्र में स्थित है। देखिए, विश्व की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला जो अरब पर्वत श्रृंखला है इस पठार का हिस्सा है। एक विश्व जो प्रायद्वीपीय पठार है उसका हिस्सा है। और पठारी क्षेत्र के दोनों ओर तटीय मैदान क्षेत्र हैं, ये भी हमें पता है। महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, नर्मदा आदि जो नदियाँ हैं वो इसी क्षेत्र में बहती हैं। इन क्षेत्रों में रबड़, चाय और कॉफी के बागान भी हैं और मसालों के लिए भी ये क्षेत्र बहुत मशहूर है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। इसके साथ इस मैप को भी देखते हैं एक बार। इस मैप में देखिए ये क्या है? सतपुड़ा श्रेणियां। ये जो हिस्सा है आपका, ये जो हिस्सा है ये क्या है? प्रायद्वीपीय पठारी क्षेत्र है। और ये जो तटीय भाग है ये कौन सा है? देखिए, सॉरी, ये जो तटीय भाग है ये क्या है? तटीय मैदान कहा गया है। ये आपके द्वीप समूह है, इनको द्वीप समूह के अंतर्गत रखा जाता है। ये आपकी उत्तर, पूर्व और उत्तरी जो हिमालय पर्वत श्रृंखलाएं हैं, पर्वतीय क्षेत्र हैं, वो ये हैं। मैदानी भाग यहाँ पे होता है। और ये क्या है? ये आपका मरुस्थलीय क्षेत्र है। ठीक है, तो इस प्रकार इनको भारत को अलग अलग क्षेत्रों में बांटा गया है। अन्नामलाई और नीलगिरी की पर्वत श्रृंखलाएं कहाँ है? ये रही। ठीक है, दक्कन का पठार कहाँ है? दक्कन का पठार यहाँ पे है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। दक्कन के लावा पठार की उपजाऊ भूमि किस फसल के लिए सर्वाधिक उपयोगी मानी जाती है? दक्कन के लावा पठार की उपजाऊ भूमि किस फसल के लिए सर्वाधिक उपयोगी मानी जाती है? किस क्षेत्र के लिए उपयोगी मानी जाती है? कपास की फसल के लिए। कपास की फसल के लिए जो दक्कन लावा पठार की उपजाऊ भूमि सर्वाधिक उपयोगी मानी जाती है। दक्षिण का जो प्रायद्वीपीय पठार है भारत का सबसे बड़ा और सबसे कठोर भौतिक प्रदेश भी है। दक्षिण का जो प्रायद्वीपीय पठार है भारत का सबसे बड़ा और सबसे कठोर भौगोलिक प्रदेश भी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कितने द्वीपों का समूह है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कितने द्वीपों का समूह है? कितने द्वीप हैं इसमें? दो सौ सैंतालीस द्वीप स्थित हैं। देखिए, उत्तरी द्वीप समूह जो है वो क्या कहलाता है? अंडमान द्वीप समूह कहलाता है। और जो दक्षिण द्वीप समूह है वो क्या कहलाता है? निकोबार द्वीप समूह। और इन दोनों को मिला के क्या कहते हैं इसको? अंडमान निकोबार द्वीप समूह। उत्तरी द्वीप समूह अंडमान, दक्षिण द्वीप समूह निकोबार द्वीप समूह, और इन दोनों को मिला के अंडमान निकोबार द्वीप समूह कहलाता है। और इसमें कितने द्वीप हैं टोटल? दो सौ सैंतालीस द्वीप हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी किस स्थान पर स्थित है? भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी किस स्थान पर स्थित है? तो हम सभी जानते हैं अंडमान के बैरन द्वीप पर स्थित है ये। अंडमान के बैरन द्वीप पर आज भी भारत का जो एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है वो यहाँ पर स्थित है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। भारत का दक्षिणतम बिंदु कहाँ स्थित है? देखिए, ये भारत का दक्षिणतम बिंदु पूछ रहा है, भारत की मुख्य भूमि का दक्षिण बिंदु नहीं पूछ रहा है। भारत का दक्ष, भारत का मुख्य भूमि का दक्षिण बिंदु कौन सा है? कन्याकुमारी है। लेकिन भारत का दक्षिणतम यानी उससे भी नीचे कोई द्वीप समूह जो है वो कौन सा है? निकोबार का इंदिरा पॉइंट द्वीप है जो, वो भारत का दक्षिणतम बिंदु है। भारत का जो दक्षिणतम बिंदु है वो निकोबार का इंदिरा पॉइंट द्वीप है। और जब भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम क्षेत्र पूछा जाए तो हम क्या कहेंगे? कन्याकुमारी कहेंगे। भारत का जो मुख्य भूमि का दक्षिणतम हिस्सा है, बिंदु है, वो क्या है? कन्याकुमारी है। लेकिन भारत का दक्षिणतम बिंदु जो क्या है वो निकोबार का इंदिरा पॉइंट द्वीप है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे पहुंचते हैं। लक्षद्वीप समूह में कितने द्वीप स्थित हैं? लक्षद्वीप समूह में कितने द्वीप स्थित हैं? तो हम सभी जानते हैं लक्षद्वीप में 36 द्वीप स्थित हैं। ये बात अलग है कि लक्षद्वीप के शाब्दिक अभिप्राय को अगर देखें तो लक्षद्वीप का अर्थ क्या होता है? लक्ष्य यानी लाख, यानी एक लाख द्वीपों का जो समूह है वो क्या कहलाएगा? लक्षद्वीप समूह। लेकिन इसमें केवल 36 द्वीप ही स्थित हैं। लक्षद्वीप में 36 द्वीप ही स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में दुर्गम इलाकों में रहने वाले जन समुदाय को किस श्रेणी में रखा जाता है? भारत में दुर्गम इलाकों में रहने वाले जन समुदाय को किस श्रेणी में रखा जाता है? तो किस श्रेणी में रखा जाता है हम सभी जानते हैं, जनजाति कहा जाता है इनको। और जनजाति जो भारत में है वो मुख्यतः कौन कौन सी हैं? गोंड है, भील है, संथाल, ओरांव, सहरिया, नागा, मिरी आदि, डाफला, ये सभी क्या हैं? ये जनजातियाँ हैं। गोंड, भील, संथाल, ओरांव, सहरिया, नागा, मिरी आदि, डाफला, ये सभी क्या हैं? जनजातियाँ हैं और ये दुर्गम इलाकों में मुख्यतः पाई जाती हैं। देश की जो अधिकतर जनजातीय आबादी जो पाई जाती है, देश की अधिकतर जनजातीय जो आबादी है वो कहाँ पाई जाती है? विंध्याचल, सतपुड़ा, मैकाल, छोटा नागपुर और सह्याद्री की जो पहाड़ियाँ और वन क्षेत्र हैं, यहाँ पर ये सर्वाधिक पाई जाती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। भारत में जनगणना के अनुसार, भारत में जन 2000 की जनगणना के अनुसार भारत में कितनी भाषाएँ और मातृभाषाएँ बोली जाती हैं? भारत में, भारत जनगणना 2000 के अनुसार भारत में कितनी भाषाएँ और मातृभाषाएँ बोली जाती हैं? तो देखिए यहाँ पर 122 भाषाएँ और 234 मातृभाषाएँ बोली जाती हैं। यहाँ पर भारत में 122 भाषाएँ और 234 मातृभाषाएँ बोली जाती हैं। देखिए इसमें जो इम्पोर्टेंट बात यह है कि मातृभाषा क्या होता है। मातृभाषा वो भाषा है जो किसी व्यक्ति के बचपन में उसकी माँ के द्वारा माँ से बात करने के लिए जो उस भाषा का उपयोग किया गया वो उस व्यक्ति की मातृभाषा कहलाती है। देखिए किसी व्यक्ति की मातृभाषा वो भाषा है जिसमें वो बचपन में अपनी माता उससे बात, जिस भाषा में बात करती है वो भाषा उसकी मातृभाषा कहलाती है। ठीक है, तो हमारे यहाँ पर कितनी मातृभाषाएँ हैं? 234 मातृभाषाएँ और 122 भाषाएँ हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में कितनी भाषाओं को संवैधानिक दर्जा दिया हुआ है? भारत में कितनी भाषाओं को संवैधानिक दर्जा दिया हुआ है? तो भारत में हम सभी जानते हैं 22 भाषाएँ हैं जिनको संवैधानिक दर्जा प्राप्त है। भारत में 22 भाषाओं को संवैधानिक दर्जा प्राप्त है। और जब भारत में, भारत की जो जनगणना की बात करते हैं तो हमें पता होना चाहिए जो हमारी जनगणना के अनुसार जो हिंदू धर्मावलंबी कितने हैं, 78.8% यानी 78.8% हैं। मुस्लिम समुदाय के लोग जो हैं वो 14.2% हैं। ईसाई समुदाय या ईसाई धर्मावलंबी कितने हैं, 2.3% हैं। सिख धर्म के लोग जो हैं 1.7% हैं। बौद्ध धर्म 0.7% है और जैन धर्म इन सबसे कम 0.4% है। यानी जो सबसे कम है वो जैन 0.4% है, सर्वाधिक 78.8% हिंदू क्षेत्र हैं। ठीक है, चलिए इसी के साथ आपका ये चैप्टर होता है समाप्त। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ नए फैक्ट्स के साथ। तब तक के लिए बच्चों थैंक यू।